हेलो स्टूडेंट्स, आज हम वापस एक नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करते हैं। कल मैंने आपको पढ़ाया था माइक्रो एंड मैक्रो Economics में डिफरेंसेस। अब आज हमारे सामने एक नया टॉपिक है जो कि है Economics and Economy। तो स्टूडेंट्स, मोस्ट ऑफ लोग जो होते हैं, मोस्ट ऑफ पीपल Economics और Economy को एक ही बोलते हैं, जबकि दोनों क्या है, अलग-अलग चीजें हैं। क्योंकि आप Economics सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि Economics और Economy के अंदर क्या डिफरेंस है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ Economics एंड Economy के अंदर क्या डिफरेंस है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Economics को मैं रिकॉल करवा देती हूँ आप लोगों को कि Economics is a social science that studies how people satisfy unlimited desire or wants with limited resources. ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि Economics क्या है। Economics वो है जो कि लिमिटेड रिसोर्स से अपनी अनलिमिटेड डिजायर को क्या करते हैं, सेटिस्फाइड करते हैं। उस चीज को हम क्या बोलते हैं, Economics बोलते हैं। यानी जब कोई इंसान अपनी अनलिमिटेड वांट्स को लिमिटेड रिसोर्स से सेटिस्फाइड करता है, यानी अपनी वांट्स को कंप्लीट करता है, सेटिस्फाइड करता है अपनी वांट्स को, तो उसे क्या कहा जाता है, Economics कहा जाता है। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा, Economics is a social science. Economics क्या है, ऐसा सामाजिक विज्ञान है जो कि पीपल अपनी, यानी लोग अपनी अनगिनत डिजायर को लिमिटेड रिसोर्स से कैसे पूरा करते हैं, कैसे सेटिस्फाइड करते हैं, ठीक है। और अगर दूसरे शब्दों में इसे देखा जाए तो the study of economic activities done by people is called Economy. यानी Economics के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज हो रही है, जितने भी हम कंज्यूम कर रहे हैं, हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, उन सारी एक्टिविटीज, और वो एक्टिविटीज किससे रिलेटेड होनी चाहिए, मैंने आपको पहले भी बताया था, किससे, मनी से रिलेटेड होनी चाहिए, ठीक है। तो उसे क्या कहा जाता है, Economics कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा Economy, ठीक है। अब देखना, Economics का मतलब तो होता है अर्थशास्त्र और Economy का मतलब होता है अर्थव्यवस्था। यानी जो व्यवस्था, अब ऑब्वियस चीज आप कभी, आ, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू अगर समझाना चाहूं तो कभी आपने, आपकी डिजायर है कि आप क्या बनाना चाहते हो, आप एक मकान बनाना चाहते हो, ठीक है। अब आपके पास क्या है, पैसा है, ठीक है, पैसा है आपके पास, लेकिन उस पैसे की प्लानिंग करनी पड़ेगी आपको। पहले उसका मकान का क्या बनाना होगा, स्ट्रक्चर बनाना होगा। तो जो स्ट्रक्चर बनेगा वो स्ट्रक्चर आपका क्या कहलाएगा, अर्थव्यवस्था कहलाती है। और उस स्ट्रक्चर पे जब हम स्टडी करेंगे वो आता है अर्थशास्त्र के अंदर। तो देखिए Economy, Economy is state of country और region in term of the production and consumption और goods and services and the supply of money, ठीक है। Economy Economy means the financial status of society यानी Economy वह रीति है या वह प्रक्रिया जो क्या करती है, इंसान जो अर्निंग करता है और उसे किस तरह से एक्सपेंडिचर करता है। यानी इंसान का अर्निंग करने से लेकर earning to expenditure earning to expenditure तक जो उसका कार्यक्रम चलता है, जो उसकी रीति चलती है या जो उसका प्रोसेसिंग चलता है, जो उसका प्रोसेसिंग चलता है, वो आपकी क्या कहलाती है? Economy कहलाती है। और इस प्रोसेसिंग पे जब हम स्टडी करते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है? अर्थशास्त्र कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने सिर्फ इतना सा आपको बताया है कि अब हम पूरा डिटेल में जानेंगे Economy के बारे में। ठीक है, तो Economy की एक और डिफाइन है, और हाँ इकोनॉमिक्स की अगर आपको डिफाइन चाहिए तो ये दो और डिफाइन मैंने यहाँ पे लिखी है, तो वो भी आप नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो आपके। अब हम चलते हैं Economy की तरफ एक और डिफाइन के साथ। Economy refers to the social, political and economic organisation, setup और स्ट्रक्चर। देखो मैंने बोला था आपको स्ट्रक्चर होता है ऑफ अ कंट्री। किसका? कंट्री का स्ट्रक्चर। चाहे Economy किसको रेफर करती है, सोशल हो, पॉलिटिकल हो या इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, सभी के स्ट्रक्चर कंट्री के अंदर। In which people perform constitutional activities and sustain their living. Clear? उसके बाद आता है Economy. Economy चार चीजों पे डिपेंड करती है, production, exchange, distribution and consumption. सबसे पहले चलते हैं प्रोडक्शन के ऊपर। ठीक है, प्रोडक्शन का मतलब होता है the act of process of production, यानी ऑब्वियस चीज है, हमें किसी भी चीज को कंज्यूम करने के लिए उसका सबसे पहले क्या करना होगा, प्रोडक्शन करना होगा। ठीक है, प्रोडक्शन किया हमने, प्रोडक्शन करने के बाद हमें क्या करना पड़ता है, उसे डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है। अब प्रोडक्शन करके हम क्या करें, रख तो नहीं सकते अपने पास स्टॉक के रूप में, हम क्या करेंगे, उसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ताकि लोगों तक वो चीज जो प्रोड्यूस की है हमने वो क्या हो सके, मिल, उनको मिल पाए वो चीजें। ठीक है, distribute the way in which something shared out, यानी जो चीज हमें उसे क्या करना है, शेयर करना है, जो चीज हमारे पास अवेलेबल है। उसके बाद हमने शेयर कर दी, अब उससे हम परचेज तो करेंगे तो एक्सचेंज, यानी हम उसे पैसे देंगे और उससे वो चीज ले लेंगे। तो एक्सचेंज क्या है, an act of giving one thing and receiving another. ठीक है, यहाँ पे वन थिंग देकर यानी पैसे देकर हमने उससे क्या ले ली, वो चीज ले ली। मान लो मैंने कपड़े का प्रोडक्शन किया, अब मैंने कपड़ों का प्रोडक्शन किया तो वो कपड़े मैं मार्केट में भेजूँगी, मार्केट में मैंने डिस्ट्रीब्यूट की, मार्केट से आम जनसंख्या ने, आम लोगों ने उसे क्या किया, वहाँ पैसे देकर उसे खरीद लिया, खरीदा, उसके बाद उसे वो क्या करेंगे, कंज्यूम करेंगे। ठीक है, अब मैंने वो सिर्फ सजाने के लिए तो नहीं रखे हैं। ठीक है, तो the act of consuming और यूज ऑफ समथिंग, उसका हम कुछ ना कुछ यूज करेंगे, ठीक है। तो इन चारों पे हमारी Economy क्या होती है, टिकी हुई है। मिस्टर पॉल क्राइमन ने भी इसको डिफाइन किया है, देखते हैं क्या बोल रहे हैं वो। Economy is a Economy is a mechanism to coordinate the productive activity of an society, whereas economics is a social science which studies the production, distribution and consumption of a goods and services. उसके बाद हम चलते हैं टाइप ऑफ Economy. अभी अभी हमने देखा कि Economy क्या होती है। अब हम आगे बढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Economy की तरफ। तो types of Economy, there are three types of Economy. Economy कितने टाइप की होती है? थ्री टाइप की होती है। फर्स्ट है कैपिटलिज्म Economy, सेकंड है सोशलिस्ट Economy और थर्ड है आपकी मिक्स्ड Economy. सबसे पहले हम देखेंगे कैपिटलिज्म Economy, ठीक है। कैपिटलिज्म Economy को हम मार्केट Economy या फिर फ्री Economy के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब कैपिटलिज्म Economy क्या होती है? कैपिटलिज्म Economy का मतलब होता है जो हम प्रोड्यूस करना चाहते हैं, जिसका भी हम प्रोडक्शन करना चाहते हैं, वो क्या करना है, कैसे करना है और किसके लिए करना है या फिर कितना करना है, वो सारा कौन देखता है? प्राइवेट सेक्टर। जैसा कि हमें पता है कि सेक्टर दो तरह के होते हैं, एक तो होता है हमारा प्राइवेट सेक्टर और सेकंड होता है हमारा पब्लिक सेक्टर ही, ठीक है। पब्लिक यानी गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर तो इसके अंदर जो होता है वो सारा जो कंट्रोल होता है वो किसका होता है? प्राइवेट सेक्टर का होता है। यानी जो भी सत्ता होती है वो सारी किसके हाथों में होती है? प्राइवेट सेक्टर के हाथों में होती है। हमें क्या प्रोड्यूस करना है, what to produce, how to produce या फिर फॉर हुम टू प्रोड्यूस, ये तीनों क्वेश्चन, ये तीनों डिपेंड किसके ऊपर करते हैं? प्राइवेट सेक्टर के ऊपर डिपेंड करते हैं, क्योंकि इन्हें कंट्रोल कौन करता है? सब कुछ प्राइवेट सेक्टर करता है। और ये जो कुछ भी करता है इसका एम क्या होता है? मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, मैक्सिमम प्रॉफिट, ठीक है। इसका एम क्या होता है? मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना। सेकंड की तरफ चलते हैं हम सोशलिस्ट Economy, जिसे हम सेंट्रली प्लान्ड Economy के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसके ऊपर पूरा जो कंट्रोल होता है वो किसका होता है? गवर्नमेंट सेक्टर का कंट्रोल होता है। यानी हमें जो भी प्रोडक्शन करना है उसे कैसे करना है, कितना करना है और किसके लिए करना है, ये सब कुछ कौन डिसाइड करेगा? ये सब कुछ पब्लिक सेक्टर गवर्नमेंट कंट्रोल के अंदर डिसाइड करेगा, ठीक है। और इसका एम क्या होता है? इसका एम होता है maximum welfare, maximum human welfare होता है इसका एम, ठीक है।
जहाँ पर इसका एम क्या होता है? मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, वहाँ पे इसका मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न नहीं करके जनता का कल्याण करना होता है। थर्ड आती है मिक्स्ड Economy. मिक्स्ड Economy के अंदर आता है कैपिटल और सोशलिस्ट दोनों Economy का जोड़, ठीक है, यानी इसके अंदर दोनों ही Economy इंक्लूड होती है, यानी दोनों ही मिलजुल कर काम करती है। और इसके ऊपर कंट्रोल जो होता है, काम दोनों ही करेंगी, वर्क प्राइवेट सेक्टर भी करेगा, वर्क कौन करेगा? प्राइवेट सेक्टर भी करेगा प्लस पब्लिक सेक्टर भी करेगा, ठीक है। लेकिन जो कंट्रोल है वो कंट्रोल किसका होगा? कंट्रोल पूरा इसके ऊपर गवर्नमेंट का होगा, ठीक है। इसका एम होता है डेवलपमेंट। इसका एम क्या होगा? डेवलपमेंट प्लस, इसका एम होगा development plus human welfare, human welfare, ठीक है। अब आप पूछोगे हमारे इंडिया में जो है वो कौन सी Economy चलती है? मिक्स्ड Economy. अब देखिए मैं स्कूल का एग्जांपल लेती हूँ सबसे बेस्ट आपके लिए। हमारे यहाँ पे प्राइवेट स्कूल भी है और गवर्नमेंट स्कूल्स भी हैं, लेकिन आपने देखा होगा प्राइवेट स्कूल हो गवर्नमेंट स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल को प्राइवेट सेक्टर वाले चला रहे हैं अपने अकॉर्डिंग और गवर्नमेंट स्कूल को गवर्नमेंट सेक्टर चला रहे हैं अपने अकॉर्डिंग। लेकिन इनके ऊपर कंट्रोल किसका है? गवर्नमेंट का, क्योंकि दोनों को ही रूल्स किसके फॉलो करने पड़ते हैं? गवर्नमेंट के रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। प्राइवेट सेक्टर भी गवर्नमेंट की इजाजत के बिना स्कूल ओपन नहीं करना, नहीं कर सकता, ठीक है। उसे भी पहले क्या लेनी पड़ती है? गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है। इसके हम डिटेल जानेंगे, अब इसके डिटेल पढ़ेंगे हम। सबसे पहले हम पढ़ेंगे market Economy. Market Economy is a free Economy. अभी अभी मैंने बताया इसके तीन नाम हैं, मार्केट बोलो, कैपिटलिज्म बोलो या फिर फ्री Economy बोलो। It means that producers are free, यानी इसके अंदर प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं? फ्री होते हैं to decide what, how and for whom to produce, ठीक है। इसके एग्जाम्पल कौन कौन सी कंट्री हैं? America, Canada, Japan, Spain, Italy, Chile etcetera. Second आता है आपका centrally planned Economy. In a centrally planned Economy, decision relating to what, how and for whom to produce are taken by C, uh, some central authority appointed by the government of the country. ये सारे दोनों काम, uh, सारे डिसाइड कौन करेगा? गवर्नमेंट करेगी। इसके सारे डिसीजन कौन लेगा? गवर्नमेंट लेगी, ठीक है। All decision are taken with the view to maximising social welfare. इनका एम क्या होगा? सोशल वेलफेयर करना, यानी समाज कल्याण करना, ठीक है। वहीं पे इसका क्या था? मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना, ठीक है। इसके, इसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज आती है सेंट्रली प्लान्ड Economy के अंदर? China, Cuba, North Korea, Laos etcetera. अब आती है मिक्स्ड Economy. देखिए मिक्स्ड Economy के अंदर in simple words, mixed Economy is that Economy in which reasonable coexistence of private and public sector exists.
Exist. Working area of both of them control and determined by the government. ठीक है, वर्किंग एरिया दोनों ही वर्क करेंगे, लेकिन इस एरिया पे कंट्रोल किसका होगा? दोनों एरिया पे गवर्नमेंट का होगा। In such manner so that both of them join hands together, दोनों हाथ में, and maximise the pace of rapid development and ensure maximum social welfare. यानी इनका एम क्या होगा? देश का डेवलपमेंट करना और मैक्सिमम वेलफेयर करना। इसके एग्जिम, इसके अगर एग्जाम्पल देखें, इसके देश कौन कौन से इंक्लूड हैं? India, Bangladesh, Sri Lanka, Russia, Korea etcetera. उसके बाद अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर सैमुअल्सन ने मिक्स्ड Economy को क्या डिफाइन दिए? Mixed economy is that economy, mixed economy वह Economy है in which both government and private individual exercise, दोनों ही इंडिविजुअली वर्क करती है, इकोनॉमिक कंट्रोल। ठीक है, लेकिन कंट्रोल किसका होगा? पूरा गवर्नमेंट का कंट्रोल होगा। ठीक है, आज का टॉपिक यहीं खत्म करते हैं। कल हम देखेंगे कि central problems of economics and economy.